वारे में बात करें तो हमने एक वीडियो अपलोड कर दिया था तो उसको आप जाकर देख सकते हैं और यह देखिये जी दूसरा वीडियो इसका दूसरा पार्ट है तो यह हमने आप लोगो बताना भूल गया था दोस्तों मैं अभी इसमें बताता हूं हुसrą तो जो हमारी बैटरी दी दूस्तों हिए दिखिये हमारी बैटरी से क्षबिस टूक का आब द ठाना एक एक अरार यूदि में जा रहा हूं और एक हमारा दिखिए स्टार्ट से काटरर पुमेंगा तो ये देखें इस सप्लाइज गये था Ciao2 कि जो बैटरी साइए और साथ ही साथ बहुत था ये सप्ला गया है न वहुतते हैं वहींियो जो हमारे न blossette आप देख सेथे हैं यहां से होते tag अधरे यह गया था हमारे ये देखिए इसुस्प में सिशे सुऩ norm घड़ में यहां हम स्भाइब यहां से मिल रही इती इसवब हैइं जो में सब्नार आ идет अब बची थी एक भाइब तो आपको बताता हूं कि जो वायर है वो किसलिए काम आए अब यह अभी तक इसका circuit complete नहीं हो दोस्तों क्योंकि देखिए एक relay में supply आ रही है एक उपर से supply आ रही है अब एक earthing की जरूरत है तो वह earthing कहां से मिलेगी दोस्तों जो आपका बटन है जो self का बटन होता है उसमें से मिलेगी यह देखिए जो आप self दबाएंगे तो आपका जो earthing है वो जाएगा और आपका जो relay है उसकी पत्ती connect हो जाएगी और आपका starter घुमेगा तो I hope दोस्तों आप लोगों यहां तक कर समझ में आगया होगा तो हमने बागी चीज़े सब चीज़े देख लिए मतलब जो जो मैंने पिछले वीडियों बताया था उसी को मैंने repeat किया और बागी पूरा circuit को complete कर दिया रिले वगर के हमने बात कर ली बाकी component की भी मैंने बात किया और सब चीज़े समझा दिया आप लोगों तो दोस्तों क्या important होता है पहले उस पर मैं बात करता हूं तो देखिए wiring जो है देखिए जो wire होती है वह कौन सा phase जा रहा है कौन सा आपका neutral आ रहा है तो वह चीज़ important होती है आप अगर उसको ध्यान रखेंगे तो आपको यह देखना पड़े देखना जरूरी नहीं पड़ेगा कि यह wiring कौन सी होगी यह wiring current में आएगी यह नहीं आएगी तो आप यह देखिए छोटी-छोटी component है तो वह आप समझ जाएंगे बहुत आसान मैनर में क्योंकि स् न्यूटल रहेगी तभी तो वह अपरेट हैगा तो यहां तक हमने सब यह component को देख लिया तो अभी हम देखेंगे lighting को और हमारे meter को और साथी साथ TCI unit के बारे में देखेंगे तो आईए देखते हैं उसको और साथी साथ आपको बताते चलता हो हर चीज़ तो आईए फिर स कि यहां रही है में सिच में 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 सी होते हिए पराउन को चाहरी है और यहािशुатов व्हुत यह व्हां रहे देखेंगे उर्याइवद में कम्प्लेट करता हो फोल ने दोब कि और आगे वह गई वह ऑन देखें हए आप देखें इस होन में ऐं गीए ही हैं मतलब direk supply आपका हॉन को तो अब इसको अर्थिंग की जदरौत है तो यह इस button से मिल जाए बटनट होगा जो color बोस्तो रोस कलर होगा से अर्थ होंगा और और यह आगे बात करते हैं तो आपको बताता हूं आगे तो हॉन तक जाने से बहले देखिए दुस्तों इधर पर एक पॉइंट यहां पर कटा था मतलब और कंपोनेंट में भी सप्ला जा रहा था तो यहां पर एक वायर कटी थी मतलब यहां से एक जॉइंड हुआ है जो के हमारे फ्लैशर में गया है तो अभी हम उपर साइड में जाते हैं मीचे बाद में आऊंगा मैं तो फ्लैशर में गया और फ्लैशर से होते ही वह वायर जा रही है आपके turn signal में मतलब आप switch में जैसे आपका left side switch आप operate करेंगे right left जैसे operate करेंगे तो वैसे यह operate होगी और current supply होगा इसमें से wire में से तो यह देखिए supply की wires है तो यह हमारी चारो indicator है जो के आगे और पीछे की हैं दोस्तों आप ध्यान दीजिए कि यहां से दिखिए उपर side में अगर आप देखें तो दो वायर्स और गई ही यहां से देखिए दो वायर्स गई है एक तीसरी वायर को आप यहां से supply उपर तक जाएगी जैसे आप टन करेंगे राइट लाइट जैसे ओपरेट करेंगे तो वैसे वह इंडिकेशन देगा और अर्थिंग की बात करें दो दूस्तों यह ब्लाक वायर्स आपकी अर्थिंग मिल जाएगी आपके signal light को तो यहां तक हमने देख लिया अभी हमारे signal light का काम कहता ही अब टल लट की तरफ बढ़ते हैं और उपर साइट में चलते हैं और देखते हैं तो यह देखिए ब्राउन वायर से हमारे ब्रेक स्विच में गई भी है यह वायर्स और जैसे गई है तो दोस्तों यह मत पुषिए कि कौन कौन सी वायर क्योंकि के ब्रेक स्विच वगरा कि तो छोटी मूटी मामली वार्स है तो आप जान सकते हैं कौन से कलर किये और हर चीज करना मुश्किल है फिर मैं इसमें मेंशन कर दूंगा कौन सी वाइर्स है तो यह आपका जो सप्ला है यहां जाएगी और देखिए इस पॉइंट को जोड़ेगी इस पॉइंट को आपका स्टार्ट करेगी इस पॉइंट को दबाएगी और यह लाइट आपकी जलेगी एक वो कहाँ तक जाता है तो यह देख सकते हैं यामारे जब हमने 20 switch on किया था तो यहां से चापला जाते हुए हमारे kill switch में गई थी और kill switch से होते होगे यह हमारी light switch में lighting कि switch में गई थी जब हाँ हलका सा पुश्च करते हैं अपने बटन को तो देकिए जो आपका पाइलेट लाइट है वो जलती है तो अभी यह देखिए जाएसे हम इसको हलका सा पुछ करेंगे हमारे बटन को तो यहां से करंट आते वे यह देखिए यह आप देख सकते हैं इस पॉइंट पर देखिए यह जूड़ रहा है जो आपके टेल लाइट है दूसरा आपका जो पॉइंट था वह जुड़ा और साथ ही साथ यह हमारी जाएगी तो इसको भी आरतिंग देखिए ब्लाइक से मिल जाएगी दूस्तो तो यह हमारी सप्ला वह गई तो सप्लाय जोग है आगिया मैं प्रोशीड करता हूं तो अब थोड़ा और पुश्च करेंगे जो कि अप्रेटर का सुच होता है तो अप्रेट इंपर में आएगा तो यह देखे यह पॉइंट पे जब हम इस दभाएंगे तो यह हमारी कि यह देखे यह वाली लाइट चाल ओ जाए इस तरफ वाली यह वाली लाइट चालो होगी दोस्तों यह देखे और साथ ही साथ दोस्तों एक चीज और दिखा देता हूं देखिए जब नीचे वाले हम दबाएंगे तो नीचे वाली लाइट चालो जाएगी तो अपड़ इपर के लिए ऐसे यूज़ होगी तो इसके जो हमारे चाबी सुच से आए थी वो डारेक्ट आएगे कि पास स्विच में तो पास स्विच जैसे आप दमाएंगे तो यह आपकी लाइट चालो होगी तो यहां तक हमने देख लिया दोस्तों अगर आप गौर करेंगे तो दोस्तों एक चीज और रहे गए जो कि हमारी ज करेंगे तो यह देखिए यहां से एक वायर उपर तक जाएगी और इंडिकेशन देगी तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही क्योंकि वीडियो ज्यादा लंबी हो रही थी और मैं अप्लोड करूंगा तो बहुत टाइम लगए तो इसलिए इतना ही आज समझी है इसका न अबुलिए का थैंक्स वर वाचिंग देनेक्स वीडियो में तब तक लिया लाफिस टेक केर गुट बाइए अपना इन फंवी फाल रखे के इप स्माल आलवेज बेहबी थी थीडियो